गुड मॉर्निंग बच्चों। पिछले अध्याय में अपन अध्ययन किया था योग्यता अंकन क्या है और उसके ये क्यों करना आवश्यक होता है। आज अपन अध्ययन करेंगे योग्यता अंकन की विधियाँ, Methods Of Merit Rating. कर्मचारियों की योग्यता अंकन हेतु कई विधियों का उपयोग किया जाता है और उनमें से कुछ प्रमुख हैं जैसे गुणानुसार मूल्यांकन पद्धति, मनुष्य दर मनुष्य की तुलना विधि, बिंदु विधि, श्रेणीयन विधि, ग्राफ मूल्यांकन विधि, जाँच सूची प्रणाली, बलकृत चयन विधि, विवरणात्मक मूल्यांकन और आलोचनात्मक घटनाएँ विधि। तो इन इन विभिन्न मेथड्स के अकॉर्डिंग कोई भी संगठन अपने उपक्रम के अंदर कर्मचारियों के योग्यता अंकन की गणना करता है। पहली फर्स्ट मेथड है रैंकिंग प्रोसीजर, गुणानुसार मूल्यांकन पद्धति। कर्मचारी योग्यता अंकन की इस विधि के अंतर्गत प्रत्येक कर्मचारी की अन्य सभी कर्मचारियों से तुलना की जाती है। तुलना करने के उद्देश्य से सभी कर्मचारियों को कुशल एवं अकुशल दो वर्गों में विभाजित किया जाता है। क्योंकि इस विधि में कर्मचारियों की योग्यता का अंकन करते समय उससे संबंधित सभी गुणों को ध्यान में रखना कठिन होता है, अतः जोड़ी में तुलना की तकनीक को अपनाया जाता है। उदाहरण के लिए यदि छह कर्मचारियों की योग्यता का अंकन करना है तो इस विधि के अंतर्गत कर्मचारियों के कई जोड़े यानी पेयर बनाए जाते हैं। इसके पश्चात प्रत्येक योग्यता के आधार पर कर्मचारी के जोड़े में से आवश्यकता अनुसार प्रत्येक कर्मचारी के नाम के नीचे रेखाएँ खींची जाती हैं। जिस कर्मचारी के नाम के नीचे अधिक रेखाएँ खींच दी जाती हैं वह अधिक गुणवान और जिस कर्मचारी के नाम के नीचे कोई रेखा न खींची जाए वह कम गुणवान माना जाता है। इस प्रकार अधिक रेखाएँ कर्मचारी के अधिक गुणवान और कम रेखाएँ कम गुणवान की होने की अभिव्यक्ति है। यह विधि कर्मचारियों की योग्यता अंकन की एक प्राचीन और सरल विधि है, लेकिन यह दोषों से मुक्त नहीं है। इस विधि का प्रमुख दोष है कि इसमें कर्मचारियों के पेयर बनाने का कोई वैधानिक आधार नहीं होता है, अतः मूल्यांकन के परिणाम पक्षपात रहित नहीं होते हैं। सेकंड मेथड है मनुष्य दर मनुष्य तुलना विधि, मैन टू मैन कंपैरिजन। कर्मचारियों के योग्यता के अंकन की यह एक सरल प्रणाली है। इस प्रणाली के अंतर्गत कर्मचारियों की योग्यता अंकन करने के लिए मूल्यांकनकर्ता एक पैमाने का प्रयोग करता है। इसे मास्टर स्केल कहा जाता है। इस पैमाने में।
प्रत्येक कार्य विशेष के निष्पादन हेतु पाँच स्तर निर्धारित किए जाते हैं। जैसे किसी कर्मचारी के नेतृत्व गुण का अंकन करना है तो मूल्यांकनकर्ता सर्वप्रथम एक ऐसे व्यक्ति का चयन करता है जिसमें सबसे अधिक नेतृत्व के गुण विद्यमान हो। इसके पश्चात मूल्यांकनकर्ता एक ऐसे व्यक्ति का चयन करता है जिसमें नेतृत्व संबंधी गुणों का अभाव हो। इस प्रकार सबसे अधिक योग्य और सबसे कम योग्य इस मास्टर स्केल के दो सिरे होंगे। इन दोनों व्यक्तियों के अतिरिक्त मूल्यांकनकर्ता तीन व्यक्तियों का चयन करता है जो औसत योग्यता औसत से अधिक योग्यता और औसत से कम योग्यता रखते हो। इस प्रकार मास्टर स्केल के लिए पाँच व्यक्तियों का चयन किया जाता है जो योग्यता अंकन के आधार माने जाते हैं। अब जिस कर्मचारी की नेतृत्व संबंधी योग्यता का अंकन करना है उसकी इन पाँच व्यक्तियों से तुलना की जाती है, अतः उसकी जो नेतृत्व संबंधी योग्यता है उसकी जानकारी हो जाते हैं। जैसे सबसे अधिक योग्य व्यक्ति, औसत से अधिक योग्य व्यक्ति, औसत योग्य व्यक्ति, औसत से कम योग्य व्यक्ति, सबसे कम योग्य व्यक्ति। तो इस प्रकार से एक मास्टर स्केल तैयार किए जा सकते हैं। थर्ड जो मेथड है, बिंदु विधि, पॉइंट सिस्टम। कर्मचारियों की योग्यता अंकन की ये प्रणाली भी प्राचीन और सरल है। जिस प्रकार कृत्य मूल्यांकन में बिंदु के आधार पर विभिन्न कृत्यों से संबंधित प्रत्येक घटक के उसके महत्व पर के आधार पर बिंदु निर्धारित किए जाते हैं, ठीक उसी प्रकार योग्यता अंकन की इस विधि के आधार पर विविध कृत्यों पर नियुक्त कर्मचारियों से अपेक्षित तत्व के लिए विभिन्न स्तरों पर कुछ बिंदु निर्धारित किए जाते हैं। इन बिंदुओं के आधार पर एक तालिका तैयार की जाती है जो कर्मचारी की योग्यता अंकन का आधार या मापदंड होती हैं। फोर्थ मेथड है श्रेणीयन विधि, ग्रेडिंग मेथड। योग्यता अंकन की इस विधि के अंतर्गत मूल्यांकनकर्ता द्वारा सभी कर्मचारियों को सर्वोत्तम से निम्नतम क्रमों से विभक्त किया जाता है और उदाहरण के लिए यदि 10 कर्मचारियों की योग्यता का अंकन करना है तो मूल्यांकनकर्ता उन कर्मचारियों को क्रम प्रदान प्रदान करता है, अर्थात जो कर्मचारी सर्वोत्तम है उसे 10 और कर्मचारी निम्न है उसे एक के क्रम संख्या प्रदान की जाएगी। इसी प्रकार अन्य कर्मचारियों को भी उसके गुणों के अनुसार क्रम संख्या प्रदान की जा सकती है। कभी-कभी कर्मचारियों का क्रम प्रदान करने के स्थान पर श्रेणी प्रदान की जाती है और इसके लिए कर्मचारियों की कुछ श्रेणियां बना दी जाती हैं, जैसे विलक्षण, बहुत अच्छा, अच्छा, औसत, खराब एवं बहुत खराब आदि। जैसे योग्यता अंकन रिपोर्ट हम इसमें देख रहे हैं, किम्बाल एवं किम्बाल ने अपनी पुस्तक प्रिंसिपल्स ऑफ इंडस्ट्रियल ऑर्गेनाइजेशन में इसका जो, जो अग्रा ये अपन डायग्राम देख रहे हैं उसके रूप में प्रस्तुत किया और इस तरह से एक रिपोर्ट बनाई जाती है।
जिसमें कर्मचारी का नाम, कार्य का नाम, तिथि और मूल्यांकनकर्ताओं के नाम और उनके गुण और उसमें विलक्षण, बहुत अच्छा, अच्छा औसत और इस प्रकार से उनकी रेटिंग की जाती है। पांचवी विधि है ग्राफ मूल्यांकन विधि, ग्राफिक रेटिंग प्रोसीजर। इस प्रणाली के नाम से स्पष्ट है कि योग्यता अंकन की इस विधि में कर्मचारियों के गुणों का मापन ग्राफ मूल्यांकन प्रपत्र के आधार पर किया जाता है और इस मूल्यांकन प्रपत्र में कार्य के संपादन संबंधी समस्त गुणों की एक सूची होती है, जैसे कार्य की मात्रा, कार्य की किस्म, उपस्थिति में नियमितता, कार्य सीखने की क्षमता, सहयोग, पहल शक्ति, निर्देश देने की क्षमता, अधिकारियों कर्मचारियों पर निर्भरता, सुरक्षा संबंधी विवरण, वफादारी आदि। सिक्स्थ मेथड है जांच सूची प्रणाली, चेकलिस्ट मेथड। कर्मचारियों के योग्यता अंकन की यह एक लोकप्रिय विधि है। इस विधि के अंतर्गत कार्य निष्पादन के लिए आवश्यक गुणों की एक सूची पहले से ही तैयार कर ली जाती है। इस सूची को जांच सूची कहा जाता है, चेकलिस्ट। और मूल्यांकनकर्ता सूची के आधार पर प्रत्येक कर्मचारी के गुणों का मापन करता है। इसमें जो जजेस मूल्यांकन करता है उनकी दृष्टि से जो गुण, गुण कर्मचारी में उनके लिए गुण मापन सूची में प्लस का निशान और जो गुण कर्मचारी में नहीं है उनके लिए माइनस का निशान और किसी प्रकार का संशय होने की दशा में प्रश्नवाचक लगाया जाता है। और इसमें एक योग्यता अंकन की सूची जो हम डायग्राम में देख रहे हैं ये इस प्रकार से इसके अंदर निर्धारित किए जाते हैं। सेवेंथ है बलकृत चयन विधि, फोर्स्ड चॉइस मेथड। कर्मचारियों की योग्यता के अंकन की जांच सूची विधि का सुधरा हुआ रूप बलकृत चयन विधि है, फोर्स्ड चॉइस मेथड। और जांच सूची विधि मात्र नितांत का ही अध्ययन करती है, जबकि सामान्यतः यह निश्चित करना कठिन होता है कि एक विशिष्ट कथन पूरी तरह से सत्य है अथवा असत्य। तो इसमें जैसे बलकृत चयन समूह, फिर सबसे अधिक उपयुक्त, सबसे कम उपयुक्त, एक इस प्रकार का निर्धारण किया जाता है और उनको एक से पाँच तक अंक दिए जाते हैं। नेक्स्ट फिर एट्थ जो मेथड है विवरणात्मक मूल्यांकन, डिस्क्रिप्टिव इवेल्युएशन। योग्यता अंकन की इस विधि के अंतर्गत पर्यवेक्षक अपने अधीनस्थ कर्मचारी के कार्य निष्पादन के संबंध में आवश्यक विवरण लिखता है। अन्य शब्दों में यह विधि इस मान्यता पर आधारित है कि प्रत्येक कर्मचारी के कार्य निष्पादन के संबंध में पूर्ण विवरण उपलब्ध है और पर्यवेक्षक द्वारा लिखे गए विवरण में कर्मचारी के कार्य निष्पादन संबंधी गुणों का स्पष्ट उल्लेख होता है।
लास्ट मेथड है आलोचनात्मक घटनाएँ विधि, क्रिटिकल इंसिडेंट्स मेथड। योग्यता अंकन की इस विधि के अंतर्गत कर्मचारियों की योग्यताओं का अंकन उनके कार्यकारी जीवन के कुछ महत्वपूर्ण एपिसोड्स या इवेंट्स के आधार पर किया जाता है। एक कर्मचारी की असाधारण उपलब्धियों तथा असफलताओं को घटनाओं यानी इंसिडेंट्स के रूप में माना जाता है और इस प्रकार यह विधि व्यक्तिपरक न्याय को समाप्त करती है और कर्मचारियों के व्यवहार बाबत मूल्यांकक की याददाश्त पर निर्भर नहीं करती हैं। इस विधि में कर्मचारियों की योग्यता अंकन के आधार का निश्चित प्रमाण होता है, जैसे कि हम ये इसमें उदाहरण देख सकते हैं, जैसे इंसिडेंट्स मशीन में खराबी आ जाना। अब इसमें employees A B C D प्रतिक्रिया, उनके रिएक्शन, पर्यवेक्षक को तुरंत सूचना देना, नुकसान के लिए चिंतित होना, विवशतापूर्वक विश्राम प्रदान करने से प्रसन्न होना, खराब रख रखाव की शिकायत करना। तो ये क्वेश्चन दिए और इनमें कौन कर्मचारी क्या रेस्पॉन्स कितने अंक देता है उसके आधार पर उनकी योग्यता अंकन किया जाता है। जैसे पर्यवेक्षक को तुरंत सूचना देना, उसमें पाँच अंक निर्धारित किए, नुकसान के लिए चिंतित होना दो, विश्राम प्रदान करने से प्रसन्न होना ज़ीरो और रख रखाव की शिकायत करना एक नंबर। तो इन आधार पर उनका मेरिट की योग्यता या उनका अंकन किया जाता है। तो ये विभिन्न प्रकार की विधियाँ योग्यता अंकन की विधियाँ हैं जिनके आधार पर कर्मचारियों की योग्यता को देखा जाता है। धन्यवाद बच्चों।